कथक जो है बिल्कुल आप उसको सीमित नहीं कर सकते, वो जीवन की तरह है, वो एक नदी की प्रवाह है, वो प्रवाह चलती जा रही है। अ, अगर आप कृष्ण राधा की आपने बा-, अ, जिक्र किया तो दस, अ, बारहवीं शताब्दी के पहले कृष्ण और राधा का जो एक जो प्यार है वो उसके पहले था ही नहीं। जयदेव ने उसे बनाया और वो हमारे मन के अंदर बस गया और वो वहाँ से परंपरा शुरू हो गई। लेकिन कथक की परंपरा तो उससे पहले की है। जो अभी तक जो मिलता है, जो अभिलेख है, वो है चौथी शताब्दी ईसा पूर्व, यानी, अ, अर्ली, अ, मौर्य काल की है, अ, ढाई हज़ार वर्ष पहले की है। और वो है कि क-, अ, गंगाए महानदीय तटे सबो कथक भिंगार्णतेनम स्तुति तीसी कायम एही राया आदि नाहो भावेनम पसई। और फिर महाभारत में भी है, तीन पर्व में है, आदि पर्व, अनुशासनिक पर्व और, अ, सभा पर्व। कथकाश्च परे राजन श्रवणश्च मनोकसद व्याख्यानानि ये चापि पठन्ति मधुरम दुजा। तो ये कथक की परंपरा ढाई हजार वर्ष से भी अधिक से चली आ रही है, तो वो प्रवाह है, तो आप उसको सीमित कैसे कर सकते हैं। और उसमें जो कथावाचन का है, कथा बिल्कुल हमारे भारतीय पद्धति में हम लोग भगवान की लीलाएं के जरिए हम वैल्यूज़ देते हैं, अपने आप को भी शुद्ध करते हैं मन के, और फिर दूसरे को भी वैल्यूज़। तो हम तो एक माध्यम बन गए। तो वो उसमें तो हर चीज़ आती है, तो उसमें तो बहुत सारी लीलाएं हैं और विस्तृत है, विस्तृत है। आप कोई भी थीम उठाए, लेकिन उसमें मेन चीज़ है कि इंसानियत की बात होती है, नैतिकता की बात है, और वो जो भी जो इंसान को ऊंचा एक, एक पटल पे ले जाए।
लेकिन शोभना जी, कथक का जो आधार है, जो मूल आधार है, वो तो लोक नृत्य ही है, यही समझा जाए।
हर चीज़ का आधार जन से आती है। जितने भी डांस फॉर्म्स हैं, जितने भी संगीत शैलियां हैं, वो जनता से ही आती है, जन से ही आती है। और, अ, कथक का जो है वो एक तरह से आप जो भी आप कह लें, क्योंकि ओरिजिनल कथक मंदिर के पुजारी थे जो भगवान की लीलाओं को बाँचते बाँचते ऐसे भाव विभोर हो गए कि वो नृत्य करने लगे। तो वो तो, तो वहीं से एक, एक फॉर्म निकला और वो आगे जाकर के एक उसमें फिनेस आ गया, एक डेवलप्ड फॉर्म आ गया, और जिसको हम शास्त्रीय नृत्य कहते हैं। तो वो उसकी लेकिन बुनियाद जो है, बूंद तो कहीं एक, एक इम्प्रोवाइजेशन से शुरू हुआ था, एक भावना से शुरू हुई थी, और वो जाकर के आगे जाकर के डेवलप करके एक शास्त्रीय नृत्य का फॉर्म लिया। और ये जो फॉर्म है, जो कथकों का जिक्र जो है कि, अ, वो हमारे आर्थर बेरेडेल कीथ ने भी कहा है कि वो जो उन लोग कह रहे हैं वो एक तरह से वो एकदम भाव की जो है वो सब्लिमिटी की तरफ ले जाते हैं। तो आप बिल्कुल सही है, लेकिन हर चीज़ का जन्म कहीं होता है, बूंद कहीं है, सोर्स कहीं है, लेकिन वो मेन मुद्दा है कि वो किस तरह से develop करता है, और वो डेवलपमेंट जो है वो शास्त्रीय रूप में हुआ।